बिबाग अंदाज से अपनी बात रखने वारी कंगना रनौत ने देशी गर्ड प्रियंका चोप्रा का राज खोला है दरसल प्रियंका चोप्रा ने हाल ही में अपने एक इंटर्वियो में बॉलिवुड छोड़ने पर बात कही प्रियंका के इस खुलासे के बाद अब कंगना रनौत का रेक्शन सामने आया है कंगना रनौत ने प्रियंका को सपोर्ट करते हुए करन जोहर और शारुक खान पर निशाना साधा है मामले को लेकर कंगना ने अपने ओफीशल ट्वीटर हैंडल से पीसी को टैक करते हुए एक के बाद एक कई ट्वीट किये अपने इन ट्वीट्स में क्वीन एक्टर्स ने कहा प्रियंका ने बॉलिवट को लेकर कहा है कि लोगों ने उनके खिलाफ गुट बना लिया था उन्हें बुली किया गया और फिर मिंडर्स्री से निकाल दिया गया यानि जिस महिला ने अपने दम पर सब हासिल किया लोगों ने उसे ही भारत छोड़ने पर मजबूर कर दिया हर कोई जानता है कि करन जोहर ने उन्हें बैन कर दिया था कंगना रनौत यहीं नहीं रुकी अपने बेबाग बयानों के लिए अकसर सुर्ख्यां बटोरने वाली एक्ट्रस ने आगे कहा मीडिया ने करन जोहर के साथ प्रियांका के मन मुटावों के बारे में खूब लिखा था क्योंकि करन जोहर की शारुक खान के साथ दोस्ती थी फिर मुवी माफिया को तो हमेशा से ही कमजोर और आउटसाइडर्स की तलाश रहती है ऐसे में प्रियांका चोपना के रोप में उसे सही पंचिंग बैग मिल गया इसके बाद तो प्रियांका को इस हद तक हैरस किया गया कि उन्हें तंग आकर भारत को छोड़ कर जाना पड़ा कंगा रनौत ने अपने अगले ट्वीट में दिखा अमिता बचन और शारुक खान भी आउटसाइडर्स थे लेकिन उनके समय में इंडस्ट्री का कल्चर उतना खराब नहीं था इसे करन जोहर जैसे लोगों ने खराब किया है इस बेहुदा इश्यालू और जहरीली इंसान को फिल्म इंडस्ट्री के कल्चर और वातावरन को बरबाद करनी के लिए जिम्मेदार ठहराया जाना चाहिए कंगर रोनौत ने खुले तोर पर प्रियांका चोपड़ा का बॉलिवूड छोड़ने का आरोग करन जोहर और शारुक खान पर लगाया है वर प्रियांका अमेरिका जोकर अपनी लाइफ में अब काफी आगे बढ़ चुकी है